अब ठब येलो नमस्कार प्रणाम पहलाग आगए सभी का आरती के ब colonial में हादिक सवागत है आज है 9 नमब्र उत्रक्ंड दिवस तो आप सभी को उत्रखंड दिवस की हार्दिक सुर्थ कामना है जैसे कि आप सब क्यों पता है आज के दिन उत्राखंड की स्तापना हुई थी उत्राखंड का गठन 9 नहुंबर 2000 में 27 वे राज्ये के रूत में संगठित किया गया उत्राखंड में पहले दो मंडल थे लेकिन आप तीन मंडल माने जाएंगे पहले थे गडवान मंडल, कुमाओ मंडल और अब तीसरा जो वे है गेर सेंड मंडल उत्राखंड तो दिखने में वैसे भी काफी खुबसुरा थे आप सबी को पता है तो हम लोगों का 22 वर्स पूरे हो चुके हैं पहले जे उत्तर प्रदेश था तो आप जो 22 साल पूरे हो चुके हैं जब से यह उत्तराखंड हुआ है तो यहाँ पर आपको पता है कितने ज़्यादा घूमने का स्थाल थीकर तीर्तिस्थाल है तो जैसे हरिध्वार रिशिकेष वगेरा सब लोग यहां काफी दूर दूर से स्नान करने आते हैं और काफी मान्यता आये हैं और जिससे बद्रिनात के दानात लोग काफी दूर दूर से घुमने के लिए आते हैं तो उत्रखण इसलिए ज़्यादा जाना जाता है तिर्थिस्तलों के लिए ही उत्रखण की भासता वैसे त करते हैं कि कुई लोग दूर से आते हैं तो और इसे लिए ले कुमावनी पहसां नहीं आती तो इसलिए ंडी का घंडी में बशार करते हैं और पढ़ने लग गया और उत्राखण में सबसेज़ जादा किटसी की जाती है लेकिन आजकल प्लायन होने लग गया पहाड़ों से लोग नीचे सहरों की तरफ जादा आने लग गए क्योंकि अब इतना काम भी नहीं अपने घर परिवार चलाने के लिए सब लोग नीचे आने ल लोग जिसको पसंदाता है प्लीज लाइक किजिए कमेंट किजिए और सब्सक्राइब किजिए थैंक यू बाई यह देखिए उत्राखण दिवस के लिए स्कूल में बच्चों का प्रोग्राम है तो इनको तयार किया गया है और कितने सुंदर लग रहे हैं देखिए उत्र द्रेस में यह हमारे कुमावनी ड्रेस पिछोड़ी वगिरह सब पहना के तियार किया गया है इनको